एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th की हिंदी बुक Kritika से चैप्टर 1 माता का आंचल। यह वीडियो पार्ट 2 है। पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा था वो मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ कि किस तरह संपूर्ण पाठ मातृ प्रेम का अनूठा अधूर उदाहरण प्रस्तुत करता है। इस कहानी में बताया गया है कि छोटे बच्चे किस तरह से उनके लिए सारी दुनिया की खुशियाँ, सुरक्षा और शांति की अनुभूति माँ के आंचल के अंदर ही मिलती है। इसमें लेखक ने अपने बचपन को एक्सप्लेन किया है कि लेखक जब छोटे थे तब उनके साथ उन्होंने अपने बचपन में कौन-कौन से खेल खेलते थे और कैसे-कैसे उन्होंने खेला, तो उन्होंने उसे एक कहानी बनाकर एक पाठ में उतारा है। तो चलिए आज हम वही कहानी चैप्टर के माध्यम से आगे बढ़ाते हैं। थोड़ी देर बाद फिर लड़कों की मंडली जुट जाती थी। थोड़ी देर बाद जब बच्चे खेलते खेलते जब बच्चों के इधर उधर भाग जाते थे तो फिर से थोड़ी देर बाद लड़कों की मंडली फिर जुड़ती थी। इकट्ठे होते ही राय जमती कि खेती की जाए। फिर वो बच्चे इकट्ठे होते थे, फिर वे एक दूसरे से सलाह करते थे कि अब की बार हम खेती करेंगे। बस चबूतरे के छोर पर घिरनी गड़ जाती। बस फिर क्या होता, लड़के चबूतरे के छोर को ही खेत बना डालते थे और नीचे की गली कुआँ बन जाती और चबूतरे के साथ की गली को वो कुआँ बना देते थे। मूंज की बटी हुई पतली रस्सी में एक चुक्कड़ बाँध गराड़ी पर चढ़ाकर लटका दिया जाता था। मूंज की बनी हुई पतली रस्सी, पतली रस्सी ले लेते थे और उस पर बाँध कर वो खेत के बीच में खड़ा कर देते थे। दो लड़के बैल बनकर मोट खींचने लग जाते थे। उन लड़कों में से दो लड़के तो बैल बन जाते थे और वो रस्सी खींचने लगते थे। चबूतरा खेत बनता, कंकड़ बीज और ठेका जल जुआटा। खेत चबूतरा तो उनका खेत बन जाता था और कंकड़ पत्थर उनके बीज बन जाते थे। बड़ी मेहनत से खेत जोते, बोए और पटाए जाते थे। और चबूतरे के ऊपर जो खेत बने थे वो बड़ी मेहनत से बच्चे जोतते थे, बोआते थे। फसल तैयार होते देर ना लगती और उन खेतों में फसल तैयार होने में टाइम नहीं लगता था। हम हाथों हाथ फसल काट लेते थे, बस वो बोते थे और उनको उसी टाइम काट लेते थे। काटते समय गाना गाते, वो सब काटते समय ना गाना गाते, ऊंच नीच की बई कियारी, जो उपजी सो भई हमारी। भाई ऊँची नीची जैसी भी क्यारी उपजी है वो सब हमारी है।
फ़सल को एक जगह रखकर उसे पैरों से रोंद डालते थे। वो सारी फ़सल काटते और एक कोने पे रखकर पैरों से रोंद डालते थे। कसोरे का सूप बनाकर ओसाते और मिट्टी की दिए के तराजू पर तोलकर राशि तैयार कर लेते थे। कसोरे का सूप बनाते थे और मिट्टी के दिए की तराजू बनाकर उसकी राशि तैयार कर लेते थे। इसी बीच बापूजी आकर पूछ बैठते थे, इस साल की खेती कैसी रही भोलानाथ? बापू, लेखक के बापूजी आते थे और वो भी पूछ बैठते थे कि इस साल की खेती कैसी रही भोलानाथ? बस फिर क्या होता था, वो पहले की तरह खेत खलियान छोड़कर हँसते हुए शर्मा कर भाग जाते थे। कैसी मौज की खेती थी। फिर आपस में भी बात करते थे कि कितनी मौज मस्ती की हमने खेती की। ऐसे ऐसे नाटक हम लोग बराबर खेला करते थे। लेखक कहते हैं कि ऐसे नाटक हम लोग बार बार खेला करते थे। बटोही भी कुछ देर ठिठक कर हम लोगों के तमाशे देख लेते थे। बटोही भी कुछ देर ठिठक कर, यानी वहाँ पर रुककर कुछ लोग हम लोगों के तमाशे देख लेते थे, यानी खेल देखते थे। जब कभी हम लोग ददरी के मेले में जाने वाले आदमियों का झुंड देख पाते, तब कूद कूद कर चिल्लाने लगते थे। जब कभी भी हम मेले में जाने वाले आदमियों के ग्रुप को देखते थे, झुंड को देखते थे, वहाँ मेला लगता था गाँव में और लोग जाते थे, तो हम भी कूद कूद कर चिल्लाने लगते थे कि हमें भी मेले में जाना है। चलो भाइयों ददरी सत्तू पिसान की मोटरी, कि चलो भाइयों हम लोग भी मेले में चलते हैं। अगर किसी दूल्हे के आगे आगे जाती हुई ओहारदार पालकी देख पाते तब खूब जोर से चिल्लाने लगते थे। अगर किसी दूल्हे के आगे आगे, यानी किसी की कोई दूल्हा जा रहा है और उसके आगे आगे उसकी पालकी जा रही हो, तो उसको देखकर वो खूब चिल्लाने लग जाते थे। रहरी में रहरी पुरान रहरी, डोला में कन्या हमार मेहरी। रहरी में रहरी पुरान रहरी, डोला में कन्या हमार मेहरी। भाई यह इस डोली में जो भी कन्या है वो हमारी मेहरी है, यानी हमारी दुल्हन है। इसी पर एक बार बूढ़े वर ने हम लोगों को बड़ी दूर तक खदेड़ कर ठेलों से मारा था। इसी बात पर एक बूढ़े वर ने, यानी बहुत बड़े आदमी ने, जो दूल्हा बना हुआ था, उसने हमें, हम लोगों को बहुत दूर तक खदेड़ते हुए, यानी भगा भगा कर पत्थरों से मारा था। उस खसूट खबीस की सूरत आज तक हम नहीं, हमें याद है। यानी इस खसूट खबीस की सूरत, यानी उस गंदे आदमी की, चिड़चिड़े आदमी की सूरत हमें आज भी याद है। ना जाने किस ससुर ने वैसा जमाई ढूंढ निकाला था। ना जाने किस ससुर ने, कि किस ससुर ने ऐसा खड़ूस जमाई ढूंढा था।
वैसा घोड़ मुआ आदमी हमने कभी नहीं देखा था। ऐसा घोड़ मुँह का आदमी हमने कभी नहीं देखा था। आम की फ़सल में कभी कभी खूब आंधी आती है। आंधी के कुछ दूर निकल जाने पर हम लोग बाग की ओर दौड़ पड़ते थे। वहाँ चुन चुन कर घुले घुले गोपी आम चबाते थे। आम की फ़सल जब भी उगती थी तो खूब आंधी आती है उन दिनों में। आंधी के कुछ, जब आंधी वहाँ से निकल जाती है तो सभी बच्चे दौड़ दौड़ कर बाग की ओर दौड़ते हैं क्योंकि आम पेड़ों से गिर जाते हैं। उन्हें चुन चुन कर धो, धुले धुले गोपी आम चबाते यानी पके पके आम चबाते हैं। एक दिन की बात है, आंधी आई और पट पड़ गई। आकाश काले बादलों से ढक गया, मेघ गरजने लगे, बिजली कौंधने और ठंडी हवा सनसनाने लगी, पेड़ झूमने और ज़मीन चूमने लगे, हम लोग चिल्ला उठे। एक दिन क्या होता है कि आंधी आती है काले काले बादल सारे ढक जाते हैं, आसमान को सारा घेर लेते हैं, मेघ यानी बादल गरजने लगते हैं, बिजली चमकने लगती है, ठंडी ठंडी हवाएँ चलने लगती है, पेड़ ज़ोर से आंधी के कारण इधर उधर झूमने लगते हैं। ये सब कुछ देख के हम डर जाते हैं और चिल्लाने लगते हैं। एक पैसा की लाई बाज़ार की छितराई, बरखा उधरे बिलाई, लेकिन बरखा नया न रुकी और भी मूसलाधार पानी होने लगा। हम लोग पेड़ों की जड़ से धड़ से सट गए, जैसे कुत्ते के कान में अठई चिपक जाती है, मगर बरखा जमी नहीं, थम गई। लेकिन बारिश नहीं रुकी, मूसलाधार बहुत तेज बारिश होती रही। हम लोगों पेड़ों की जड़ धड़ से सट गए, यानी पेड़ों की जड़ें जो थी वो ज़मीन से हट गई थी। कुत्ते के कान पे जैसे वो चिपक जाते, कीड़े चिपक जाते हैं ना, वैसे वो बारिश रुकी ही नहीं रही थी। बरखा जम गई थी, वो थम ही नहीं रही थी। बरखा बंद होते ही बाग में बहुत से बिच्छू नज़र आए। जब बारिश बंद हो गई तो बाग बगीचों में बहुत सारे बिच्छू निकल आए। हम लोग डर कर भाग चले, हम लोग वहाँ से डर के भाग गए। हम लोगों ने बैजू बड़ा ढीठ था, हम लोगों में यानी उन बच्चों में बैजू नाम का लड़का था, वो बहुत ज़्यादा ढीठ था। संयोग की बात, बीच में मूसन तिवारी मिल गए। मूसन तिवारी एक संयोग की बात है कि अचानक से रास्ते में भागते भागते उन्हें मूसन तिवारी मिल गए। बेचारे बूढ़े, वो बहुत बुज़ुर्ग आदमी थे। आदमी को सूझता कम था और उसे सूझता कम था। बुज़ुर्ग होने के कारण उसके सोचने समझने की शक्ति कमज़ोर हो गई थी। उनको चिढ़ाकर बोला, बैजू उस बुज़ुर्ग आदमी को, मूसन तिवारी को चिढ़ाकर बोला, बुढ़वा बेईमान मांगे करेले का चोखा। ये बूढ़ा बेईमान है और हमसे सब कुछ माँगता है। हम लोगों ने भी बैजू के सुर में सुर मिलाकर यही चिल्लाना शुरू कर दिया और हम सब बच्चों ने भी बैजू के सुर में सुर मिलाया और उसको चिढ़ाना शुरू कर दिया। मूसन तिवारी ने बेतहाशा खदेड़ा। मूसन तिवारी को इससे गुस्सा आ गया। उसने सभी बच्चों को बहुत डांटा। हम लोगों को तो बस अपने अपने घर की ओर आंधी हो चले। हम लोग तो आंधी की तरह स्पीड से अपने घर की ओर भाग चले। जब हम लोग ना मिल सके तब तिवारी ने सीधे पाठशाला में चले गए। जब हम लोग उसे रास्ते में नहीं मिले तो वो तिवारी जी हमारे स्कूल चले गए। वहाँ से हमको और बैजू को पकड़ लाने के लिए चार लड़के गिरफ्तारी वारंट लेके छूटे। वहाँ से जब हम वहाँ स्कूल से वहाँ उनको बैजू मैसून बाजू तिवारी ने चार लड़कों को गिरफ्तारी वारंट लेके भेज दिया कि बैजू और उसके दोस्तों को पकड़ लाओ। इधर ज्यो ही हम घर लोग घर पहुँचे, त्यों ही गुरुजी के सिपाही हम लोगों पर टूट पड़े। जैसे ही हम स्कूल से घर पहुँचे, वैसे ही गुरुजी के छोड़े हुए सिपाही गिरफ्तारी वारंट लेके जो आ रहे थे, वो हम लोगों पर टूट पड़े। जैसे स्कूल में क्लास में भाई कई बच्चे गुरुजी के कहते हैं फेवरेट होते हैं, अच्छे पढ़ाई में होते हैं तो वो उनको गिरफ्तारी वारंट देकर भेज देते हैं। बैजू तो नौ दो ग्यारह हो गया, यानी नौ दो ग्यारह एक मुहावरा है, इसका मतलब है वहाँ से भाग गया। हम पकड़े गए, पर हम पकड़े गए। भाई बैजू ने तो गलती की थी, शुरुआत बैजू ने की थी, वो तो भाग गया और हम पकड़े गए। फिर तो गुरुजी ने हमारी खूब खबर ली और गुरुजी ने हमारी खूब खबर ली, यानी हमें बहुत डांटा। बापूजी ने यह हाल सुना। जब हमारे बापूजी को यह बात पता चली, वे दौड़े हुए पाठशाला में आए और वे भागे भागे पाठशाला में आ गए। गोद में उठाकर हमें पुचकारने और फुसलाने लगे और पर हम दुलारने से चुप होने वाले लड़के नहीं थे। बापूजी ने हमें गोद में उठाया और हमें पुचकारने लगे, चुप कराने लगे, पर हम चुप कराने से प्यार पाने से चुप होने वाले लड़के नहीं थे। रोते रोते उनका कंधा आंसुओं से तर कर दिया। हम इतना रोए कि उनका कंधा आंसुओं से गीला हो गया। वह गुरुजी के चिरोरी करके हमें घर ले चले। चिरोरी का मतलब है प्रार्थना या विनती। वह गुरुजी से विनती करके हमें घर ले चले। रास्ते में फिर हमारे साथी लड़कों का झुंड मिला। फिर जब हम घर जा रहे थे पिताजी के साथ तो रास्ते में फिर से हमारे लड़कों का झुंड मिला। वे ज़ोर से नाचते और गाते थे। वे बच्चे ज़ोर से नाच रहे थे और गा रहे थे। माई पकाए गरर गरर पुआ, हम खाई पुआ, ना खेलब जुआ।
भाई हमारी माई ने गरम गरम पुए बनाए और हमने खाए पुए, पर हमने नहीं खेला जुआ। फिर क्या था, हमारा रोना धोना भूल गया, हम सब रोना धोना भूल गए। हम हट करके बापूजी की गोद से उतर पड़े और लड़कों की मंडली में मिलकर लगे वहीं तान सुर अलापने कि बापूजी की गोद से फिर पहले की तरह हम उतर गए और रोना धोना सा हट करना सब भूल गए और मंडली में मिलकर हम सब अपना ही सुर और तान अलापने लगे। तब तक सब लड़के सामने वाले मकई के खेत में दौड़ पड़े। तब जब जब तक मैं गोदी से उतरता तो सभी लड़के सामने मकई का खेत था, वहाँ पर दौड़ गए। उसमें चिड़ियों का झुंड चर रहा था, वहाँ पर बहुत सारी चिड़िया थी, झुंड बनाकर इधर उधर उड़ रही थी। वे दौड़ दौड़ कर उन्हें पकड़ने लगे और वे बच्चे खेलने लगे भाई चिड़ियों को पकड़ने के लिए इधर उधर भागने लगे, चिड़िया भी उड़ने लगी, पर एक भी हाथ नहीं आई क्योंकि चिड़िया उड़ रही है और वो भाग रहे हैं तो कैसे हाथ में आएगी चिड़िया। हम खेत से अलग ही खड़े होकर गा रहे थे और हम क्या कर रहे थे, हम खेत से अलग ही खड़े थे, हम चिड़िया को नहीं पकड़ रहे थे पर गाना गा रहे थे। राम जी की चिड़ई, राम जी का खेत, खा लो चिड़ई भर भर पेट। कि राम जी की चिड़िया है, राम जी ने चिड़िया को बनाया और राम जी ने ही खेत को बनाया। भाई ये चिड़िया खा लो और अपना पेट भर लो। हमसे कुछ दूर बापूजी और हमारे गांव के कई आदमी खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। खेत से दूर खड़े हम बापूजी और गांव के लोग यह सब कुछ देख रहे थे और यही कहकर हंसते थे कि चिड़िया की जान जाए लड़कों का खिलौना। सचमुच लड़के और बंदर पराई पीर नहीं समझते। कि वो लोग बोले, हंसते रहे उनको देख के और हंसते हंसते बोले कि चिड़िया की जान जाए या लड़कों का खिलौना। सचमुच सच्ची में लड़के और बंदर पराई बातों को नहीं समझते। एक टीले पर जाकर हम लोग चूहों के बिल में पानी उछल उलीचने लगे। नीचे से ऊपर पानी फेंकना था। हम एक टीले पर जाकर हो गए, वहाँ हम लोगों को क्या करना था, चूहे के बिल से पानी निकालकर बाहर फेंकना था, यानी जमीन में से निकालकर हमें ऊपर फेंकना था। हम सब पानी निकालते निकालते थक गए। तब तक गणेश जी के चूहे की रक्षा के लिए शिव जी जी का सांप निकल आया। जब हम बिल में से पानी निकाल निकाल कर बाहर फेंक रहे थे तो उसकी चूहे की रक्षा करने के लिए सांप बाहर निकल आया। रोते चिल्लाते हम लोग बेतहाशा भाग चले। हमने सांप को देखा, फिर हम रोने लगे, चिल्लाने लगे सांप सांप कर कर, और हम वहाँ से अब इधर उधर भाग खड़े हुए। कोई औंधा गिरा, कोई अटाचिट, कोई इधर गिरा और कोई उधर गिरा। किसी का सिर फूटा, किसी के दांत टूट गए, किसी का तो गिरते गिरते सिर फूट गया और किसी के दांत भी टूट गए। सभी गिरते पड़ते भागे, सब इधर उधर गिरते पड़ते भाग रहे थे।
हमारी सारी देह लहूलुहान हो गई। सभी के बच्चों के सारा शरीर लहूलुहान खून में लथपथ हो गया। पैरों तलवे कांटों की छलनी हो गए। पैरों नंगे पैर थे और पैरों के नीचे कांटे चुप चुप कर छलनी हो गए थे। हम एक सुर से दौड़, दौड़े हुए आए। हम एक ही सुर में, यानी एक ही साथ सब दौड़ रहे थे और घर में घुस गए। उस समय बापूजी बैठक के ओसारे में बैठकर हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे। उस समय हमारे बापूजी बैठक के बरांडे में, ओसारे मतलब बरांडे में बैठकर हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे, हुक्का पी रहे थे। उन्होंने हमें बहुत पुकारा, पर हम उनकी अनसुनी करके हम दौड़ते हुए मैया के पास ही चले गए। उन्होंने बरामदे में बैठे बैठे हुक्का गुड़गुड़ाते हुए हमें बहुत पुकारा, अपने पास बुलाया, पर हम वहाँ नहीं गए और बाहर से आते हुए सीधा दौड़ते दौड़ते अपनी मैया के पास चले गए। जाकर उसी की गोद में शरण ली और जाकर उसी की गोद में बैठ गए। मैया चावल अमनिया कर रही थी, मैया चावलों को साफ कर रही थी। हम उसी के आंचल में छिप गए और हम मैया के आंचल में छिप गए। हमें डर से कांपते देख वह जोर से रोने, रो पड़ी और सब काम छोड़ बैठी। हमें जब हम सांप को देखकर डर से इधर उधर भाग रहे थे, डर से कांपते हुए देखकर वो जोर जोर से रोने लगी और काम छोड़कर बैठ गई। अधीर होकर हमारे भय का कारण पूछने लगी। वो एकदम स्थिर हो गई, देखकर डर गई हम लोगों को और वो हमसे हमारे डरने का कारण पूछने लगी। कभी हमें अंग भरकर दबाती, कभी तो हमें गले लगाकर दबा लेती और कभी हमारे अंगों को अपने आंचल से पोंछकर हमें चूम लेती, कभी हमारे शरीर के अंगों को साफ करती अपने आंचल से और हमें चूम लेती। बड़े संकट में पड़ गई, वो बहुत बड़े संकट में पड़ गई कि मैं क्या करूं। झटपट हल्दी पीस कर हमारे घावों पर थोपी गई। उन्होंने, मैया ने जल्दी से हल्दी पीसी और हमारे घावों पर लगा दी। घर में कुहराम मच गया, घर में हलचल मच गई। हम केवल धीमे सुर से सा स सा कहते हुए मैया के आंचल में लुके चले जाते थे। हम केवल धीमे स्वर में धीरे धीरे डर के मारे पूरा साफ भी नहीं बोल पाए, सा सा करते हुए माँ के आंचल में छुप गए। सारा शरीर थर थर कांप रहा था, रोंगटे खड़े हो गए थे। हम आंखें खोलना चाहते थे पर वे खुलती ना थी। हमारा सारा शरीर थर थर कांप रहा था, डर के मारे कांप रहा था, रोंगटे खड़े हो रहे थे। हम आंखें खोलना चाहते थे पर वो खुल नहीं रही थी। हमारे कांपते हुए होठों को मैया बार बार निहारने कर रोती और बड़े लाल लाड़ से हमें गले लगा लग, लेती थी। हमारे कांपते हुए होठों को देखकर मैया बार बार निहार रही थी और निहार कर रोती ही जा रही थी, क्योंकि हम डर से बहुत ज़्यादा कांप रहे थे। वह बड़े लाड़ से हमें गले लगा रही थी, गले लगा लगा कर हमसे बातें कर रही थी, हमारे डर का कारण पूछ रही थी, पर उन्हें हम बता भी नहीं पा रहे थे कि हमने सांप को देखा। सांप को देख के हम इतना डर गए थे कि हम उसे बता भी नहीं पा रहे थे। इसी समय बापूजी दौड़े आए। हमको थर थर कांपते हुए बापूजी वहाँ पर दौड़े चले आए। आकर झट हमें मैया की गोद से अपनी गोद में लेने लगे और हमें एकदम झटके से मैया की गोद से हमें लेकर अपनी गोद में लेने लगे कि पिता, ये होता है ना, पिता गोदी में ले और बच्चा का डर खत्म हो जाता है कि वो अपने आप को सेफ महसूस करता है माता पिता की गोदी में। उसने देखा कि मैया के आंचल में तो वो डर रहा है अभी भी तो मैं गोदी में ले लेता हूँ। पर हमने मैया के आंचल की प्रेम और शांति के चंदावे की छाया ना छोड़ी, पर हमने पिता की गोद में जाने से मना कर दिया। इस पर हम मैया के आंचल में ही छुपे रहे, क्योंकि हमें वहाँ प्रेम, शांति की छाया मिलती रही और हमने उसे नहीं छोड़ा। अब इस, इसमें पाठ में हमें क्या सीखने को मिलता है कि माँ के आंचल में ही हमें शांति और और खुशियाँ, सुरक्षा की अनुभूति होती। इस तरह इस पाठ में हमें यही बताया गया है कि बच्चे का अपने पिता से अधिक जुड़ाव होते हुए भी विपत्ति के समय वह अपने पिता के पास न जाकर माँ की शरण लेता है, क्योंकि माँ के आंचल में उन्हें शांति मिलती है, उनका भय दूर होता है। भोलानाथ अपने साथियों को देखकर सिसकना भी भूल जाते थे और तरह तरह के खेल खेलते थे। इसलिए लेखक ने यहाँ पर साथियों के आपसी प्रेम का और माँ के प्रेम का यहाँ पर खुलकर उन्होंने महत्व बताया है, अनूठा अधूरा उदाहरण इस पाठ में दिया है। अब आगे की वीडियो हम नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करवाएंगे। हम लोगों ने सोचा है कि आपको समरी भी प्रोवाइड कराएंगे, हम chapter word to word meaning के साथ कवर करेंगे। कैसा लगा हमारा वीडियो वो हमें बताइएगा ज़रूर। लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye bye.